Vimal presents Cyber War, her screen crime scene, streaming free on Voot. Download the app now.
पहली सुर्खी राजस्थान से है। आज केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी सीबीआई ने राजस्थान, पश्चिम बंगाल और गुजरात में एक ऐसे मामले के संबंध में छापे मारे जिसमें राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के भाई अग्रसेन गहलोत सह आरोपी हैं। सीबीआई सूत्रों के मुताबिक अग्रसेन गहलोत के अलावा 14 और लोगों के खिलाफ उर्वरक आयात में कथित घोटाले को लेकर एक नया मामला दर्ज किया गया है। म्यूरेट ऑफ पोटाश MOP, जिसे पोटेशियम क्लोराइड भी कहा जाता है, उसे आयात करके तकरीबन 80% सब्सिडी पर किसानों में वितरित किया जाना था। ये मामला 2007 से 2009 का है। आरोप है कि किसानों के लिए आयातित MOP को दोबारा पैक करके दक्षिण पूर्व एशिया के देशों, सऊदी अरब और अन्य जगहों के लिए रवाना कर दिया गया और सरकारी सब्सिडी का दावा करने के लिए दिखावटी लेन देन किया गया। मामले में प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी पहले से ही जांच कर रहा है। इस मामले को लेकर राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि मैंने 13 जून को सीबीआई और ईडी के डायरेक्टर और इनकम टैक्स के चेयरमैन से टाइम मांगा था, लेकिन 15 जून को मुकदमा दर्ज कर लिया गया और 17 को रेड हो गई। ये अप्रोच समझ के परे है। अगली सुर्खी, इसका संबंध है भाजपा की पूर्व प्रवक्ता nupur sharma से। पैगंबर मोहम्मद को लेकर उनकी टिप्पणी पर भी भारी बवाल हुआ। उसके खिलाफ देश के कई राज्यों में अनेक मामले दर्ज हुए। मुंबई में दर्ज एक ऐसे ही मामले में nupur sharma को समन भी जारी हुआ था। अब Media reports में सूत्रों के हवाले से दावा किया जा रहा है कि nupur sharma अनट्रेसेबल हैं, यानी जो पुलिस टीम उनसे पूछताछ करना चाहती है उसे वो मिल नहीं रही है। दर्शक जानते ही हैं कि नूपुर की टिप्पणी को लेकर भारत को राजनयिक स्तर पर एक बड़ा तूफान झेलना पड़ा था। आज खबर आई कि अमेरिका में स्टेट डिपार्टमेंट ने भी नूपुर के बयान की निंदा की। स्टेट डिपार्टमेंट के प्रवक्ता नेड प्राइस ने निंदा के साथ साथ इस बात पर संतोष भी जताया कि भाजपा ने सार्वजनिक रूप से विवादित टिप्पणियों की निंदा की थी। इन टिप्पणियों को लेकर 3 जून को कानपुर में और 10 जून को देश के कई हिस्सों में जमकर विरोध प्रदर्शन और हिंसा हुई थी। इसे देखते हुए उत्तर प्रदेश पुलिस ने संवेदनशील इलाकों में एक दिन पहले से ही बंदोबस्त की तैनाती कर दी थी। इस बुलेटिन की तैयारी तक किसी अप्रिय घटना का समाचार नहीं मिला। जम्मू कश्मीर के भदरवाह में भी कर्फ्यू में 4 घंटे की ढील दी गई और स्थिति शांतिपूर्ण रही। भदरवाह में नूपुर की टिप्पणी के खिलाफ एक मस्जिद से हिंसक ऐलान हुआ था, जिसके बाद तनाव पसर गया था, कर्फ्यू लगा था और पुलिस ने भी मामला दर्ज किया था। तीसरी सुर्खी का संबंध चीन की बदमाशी से है। 1 जून को भारत और अमेरिका पाकिस्तानी आतंकवादी अब्दुल रहमान मक्की को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की 1267 कमेटी के तहत ग्लोबल टेररिस्ट घोषित करवाना चाहते थे, लेकिन चीन ने अड़ंगा लगा दिया। पाकिस्तान की बात चली है तो ये भी जान लीजिए कि FATF Pakistan को लेकर एक बड़ा फैसला ले सकता है। FATF यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, ये टेरर फंडिंग के मामलों में कार्रवाई करता है और इसके नतीजे में अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से कर्ज मिलना मुश्किल हो जाता है अगर आपको मार्क कर दिया गया। पाकिस्तान 2018 से FATF की ग्रे लिस्ट में है। आज सुबह खबर आई थी कि पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से बाहर आ गया है। वैसे इस बात के अंतिम ऐलान में अभी थोड़ा वक्त है।